परिचाए पिता जी हमारे घर का दर्वाजा कितना कमजोर और रूखा देख रहा है हाँ बेटे ये दर्वाजा आठ से दस वर्ष पुराना है किन्तु पिता जी ये दर्वाजा इतना कमजोर क्यों हो गया है बेटे ये संक्शारण के कारण हुआ है संक्षारण वो क्या होता है पिता जी? अच्छा पिता जी अब मुझे संक्षारण के बारे में पता चल गया है पिता जी क्या आप मुझे इसके बारे में और अधिक बता सकते हैं? हाँ बेटे और अधिक जाननी के लिए आज हम लोग वैदुत रसायन के बारे में अध्यान करेंगे इधन सेल के बारे में चानना, संक्षारण को परिभाशित करना, जंग लगने के वैदुत रसायन सिध्धान्त का विशलेशन करना और संक्षारण के रोग थाम की व्याख्या करना वैदुत अभघटन वैदुत अभघटे या इसके जलिये विलियन में वैदुत धारा की प्रवासे होने वाले रासायनिक अभघटन के प्राकरम को वैदुत अभघटन कहते हैं वैदुत अभघटनी सेल वो पात्र जिसमें वैदुत अभघटन का प्राकरम संपन होता है वैदुत अभघटनी सेल कहलाता है इसमें एक वैदुत अबघटनी टैंक होता है जो किसी अचालक पदार्थ की बनी होती है वैदुत अबघटे द्रव अवस्था में या जलिये रूप में वैदुत अबघटनी टैंक में लिया जाता है तथा इसमें दो इलेक्ट्रोनिक चालक निमजित होते हैं इलेक्टोडों को दिश्ट धारा के इस रोज से संपर्कित कर दिया जाता है तथा बैट्री के धन सिरे से संपर्कित इलेक्टोड हैनोट कहलाता है वैदित अबघटन की क्रियाविधी जब किसी वैदुत अबघट को किसी उचित विलाइक में घोला जाता है या द्रव अवस्था में लिया जाता है तो ये दो आवेशित कड़ों में तूटता है जो आयन कहलाता है जब वितुत धारा प्रवाहित की जाती है तो आयन आरोपित विभुवांतर की प्रती अनुकरिया करते हैं तथा विप्रीत आवेश वाले इलेक्टोडों की ओर गती करते हैं अता रिन आवेश कैथोर्ड की ओर तथा धन आवेश एनोट की ओर चला जाता है अपने नियत इलेक्टोट पर पहुँच कर आयन अपना आवेश त्याक कर उदासीन करण बनाते हैं रिन आवेश कैथोट से इलेक्ट्रोन ग्रहन करते हैं जबकि धना वेश एनोट को इलेक्ट्रोन प्रदान करते हैं अता एनोड पर आक्सी करण जबकि कैथोट पर अफकरण होदा है। वैदुत अबघटन के उत्पाद मुख्यता निम्नकारगों पर निर्भर करते हैं। वैदुत अबघट के बदार्थ की प्रकृति वैदुत अबघटन वैदुत अबघट की दरव अवस्था अत्वा जलिये विलियन में होता है तो लेक्टोडों पर निर्मित उत्पाद भिन्न होते हैं। वैदुत अबघट में प्रयुक्त इलक्टोडों के प्रकार यदि प्रयुक्त इलक्टोड अक्रिय है तो ये अभी क्रिया में भाग नहीं लेता है या यदि इलक्टोड अभी क्रिया शील हों तो ये इलक्टोड अभी क्रिया में भाग लेता है तब वैदुत अबघटन के उत्पाद भिन होते हैं। अधिरिक्त विभव जिसे अधी विभव कहते हैं ऐसे प्राक्रम को घटित होने के लिए लगाना पड़ता है। विलियन का सांदरन भी वैदुत अबघटन के उत्पाद को प्रभावित करता है। फेराडी के वैदुत अबघटन के नियम। फेराडी के वैदुत अबघटन के प्रथम नियम। किसी इलेक्ट्रोट पर निक्षेपित, मुक्त या घुले पदार्थों की मात्रा वेदृत अबघटे विलियन या गलित प्रवाहित विद्धत धारा की मात्रा के समानुपाती होती है। M Q के सीधे समानुपाती होती है जहां M निक्षेपित या गुले पदार्थों की मात्रा है Q विद्दत धारा की मात्रा है हम जानते हैं कि Q बराबर IT है M भी IT के सीधे समानुपाती होती है इसे इस प्रकार भी लिखा जा सकता है M बराबर Z IT जहां Z पदार्थ का वैदुत रसायनिक तुल्यांक कहलाता है किसी वैदुत अबघटे गलित या विलियन से प्रवाहित एक कुलोम की विदुधारा से निक्षेपित या घुले पदार्थों की मात्रा को Z से परिभाशित करते हैं फेराडे के वैदुत अबघटन के दुधिये नियम जब भिन्य भिन्य वैदुत अबघटे से होकर विदुधारा की समान मात्रा को प्रवाहित किया जाता है तो इलेक्टोनों पर मुक्त पदार्थों की मात्राएं उनके रासायनिक तुल्यांक के दरफिमान के समानुपाती होती हैं फैराडी के वैदुत अबघटन के नियम पर उधारण चलिए फैराडी के वैदुत अबघटन के नियम पर एक उधारण लें किसी धात्विक पात्र जिसका कुल प्रिष्ठ एक शेत्रफल नौसो वर्ग सेंटीमीटर है पर 0.5 एंपियर की विद्ध धारा को दो घंडे तक प्रवाहित करने पर सिल्वर का विद्ध निक्षेपन होता है निक्षेपित सिल्वर की मुटाई ग्याद कीजिए चलिए इसका हल देखें यहां दिया हुआ मान है ए पराबर नौसो वर्ग सेंटीमीटर आई पराबर 0.5 एंपियर हम जानते हैं कि निक्षेपित सिल्वर का द्रवेमान एम पराबर ZIT से प्राब्द होता है इन मानों को रखने पर हमें एम पराबर 4.09 ग्राम घं सेंटीमीटर प्राब्द होता है हम जानते हैं कि V पराबर M बटा D इन मानों को रखने पर हमें V बराबर 0.3837 गन सेंटिमीटर प्राप्त होता है मानले की निक्षेपित पदार्थ की मुटाई X सेंटिमीटर है हम जानते हैं कि X बराबर V बठा A इन मानों को रखने पर हमें X बराबर 7.67 गुणा 10 की घात रिन 4 सेंटिमीटर प्राप्त होता है धात्विक पातर पर निक्षेपित सिल्वर की मुटाई 7.67 गुणा 10 की घात रिन 4 सेंटिमीटर है बैट्रियां कोई बैट्री जिसका विद्धित उर्जा के सुरोत के रूप में प्रयोग होता है मुलता एक विद्धित रासाइनिक सेल है जिसमें रेडॉक्स अभिक्रिया की रासाइनिक उर्जा विद्धित उर्जा में रुपांतरित होती है बैटरी श्रेडिं करम में चुड़े तू या तू से अधिक गेलवेनी सेलों की वेवस्था को प्रदर्शित करता है बैटरी के आवश्य कुन हैं? इनकी आयू लंबी होनी चाहिए बैटरी को हलका तथा सुसंबध होना चाहिए ये पुना आवेशित करने योगे होनी चाहिए प्रयोग में लाते समय इनकी वर्टता में अधिक परिवर्दन नहीं होना चाहिए बैटरीयों के प्रकार विविदिव वैवसाईक बैटरीयों को व्रहत रूप से दू प्रकारों में वर्गिकरित करते हैं प्रात्मिक बैटरियां लंबी अवधी के बाद रासाइनिक अभिक्रिया के रुख जाने से निश्क्रिये हो जाती हैं इसे पुना आवेशित या पुना प्रयोग में नहीं लाया जा सकता है उधारन के लिए शुश्क सेल तथा मर्कुरी सेल संचाहिक बैटरियां संचाहिक बैटरी को निश्क्रिये होने के बाद दिश्ट धारा प्रवाहित कर पुना आवेशित किया जा सकता है तथा बैटरी को बार बार प्रयोग में लाया जा सकता है उधारन के लिए लेड संचाहिक सेल निकेल कैडमियम संचाहिक सेल शुश्क सेल इस सेल में जिंक का बेलनाकार पात्र होता है जो एनोड का ही कारिक करता है इसका गैथोड कार्बन की छड़ होती है जो चूनित MNO2 तथा कार्बन से घिरी होती है इलेक्ट्रॉडों के बीच का स्थान अमोनियम क्लोराइड NH4Cl तथा ZNCl2 के नाम पेस्ट से भरा होता है बेहतर विद्द संपर्ग के लिए ग्रिफाइट की छड़को पीतल की टूपी पहना दी जाती है तथा बिलन को उपर से पिट्स से बंद कर दिया जाता है जिंक को वायूमंड लिए ऑक्सीजन से सुरक्षा देने के लिए जिंक पात्र को कार्ट बोर्ट से ढख दिया जाता है सेल का विभव लगभग एक तशमलाव पांच शूनने वोल्ट होता है शूशक सेलों का टॉर्चों, टांजिस्टर, रेडियों, घड़ियों इत्यादी में उप्योग होता है मरक्यूरी सेल मरक्यूरी सेल में जिंक मरक्यूरी अमलकम का एनोड होता है तथा HGO तथा कार्बन का पेस्ट कैथोर्ट का कारे करता है वेद्ध अब घटे KOH तथा ZNO का एक पेस्ट है वे अपने विसर्जन के दोरान 1.35 वोल्ट का आचर विभाव उत्पन करता है इसके जीवन काल में सेल का विभाव अचर रहता है क्योंकि समक्र सेल अभिक्रिया में कोई भी ऐसा आयन नहीं होता है जिसकी सांद्रता विलियन में होने के कारण सेल की संपून कारे अवधी में बदल सकती हो मर्कुरी सेल का हिरदय पेस मेकरों, घडियों, कैमरों, श्रवन यंद्रो इत्यादी में व्रहत पैमाने पर प्रयोग होता है लेट संचायक बैटरी इसमें समानता 6 वोल्टेक सेल श्रणी क्रम में जुड़े होते हैं प्रतेक सेल में एनोड इस्पंजी लेट से बना होता है तथा कैथोड लेट डाइयोक्साइड से भरा लेट का एक क्रिट है वैदुत अब घटे H2SO4 का विलियन है जो द्रविमान का 38 प्रतिशत होता है बैटरी के डिस्चार्ज के तौरान अभिक्रिया में सल्फियूरिक अमल की खपद होती है तथा जिसके परिणाम सरूप अमल का घनत्व गिरता है जब विलियन का घनत्व 1.29 ग्राम प्रतिखन सेंटिमीटर के नीचे किरता है तो बैटरी को रिचार्ज करने की जरूरत पड़ती है जब किसी बाहे दिश्ट धारस रोज से बैटरी को विद्ध उर्जा की आपूरती होती है तो सेल विद्ध अब घटनी सेल की तरह कारे करता है तथा रासाइनिक अभिक्रिया होती है किन्तु इलेक्टरोड अभिक्रियाएं बैटरी के डिश्चार्ज के दौरान होने वाली अभिक्रिया के विपरेत अभिक्रिया करती है सेल की धारा आउटपुट को बढ़ानी के लिए एनोड तथा क्याधोट को एक आंतर क्रम से प्यवस्थित किया जाता है तथा एक दूसरे से कुछ अलग पदार्थों के स्तरों से प्रत्थक कर दिया जाता है प्रत्थेक वोल्टेक सेल में विभवान तर लगभग दो वोल्ट की होती है जिससे आउटपुट बारा वोल्ट हो सके बैटरी के छे सेल श्रिनी क्रम में जुड़े होते हैं निकल, कैडमियम, सुंचाइक बैटरी इस प्रकार के सेल में एनूड कैडमियम का बना होता है तथा कैथोड में धातु ग्रेट होती है जिसमें निकल आकसाइड होता है वेदुद अब खटे के ओएच काविलियन है सेल की वोल्टेज लगभग 1.4 वोल्ट होती है बैटरी के डिशार्ज के दौरान कोई गैसी उतपात नहीं बनता है तथा ठोस उतपात बनता है जो इलेक्टरोन से चिपके होते हैं जिसे आविशन प्रक्रियाद्वारा पुना रूपांधरित कर लिया जाता है इन सेलों को प्योग व्रहत रूप से इलेक्टरोनिक खड़ियों तथा केलकुलेट्रों में होता है इंधन सेल इंधन सेल विद्ध रासाइनिक सेल है जिसमें आक्सिक रित होने वाले पदार्थ वैद्ध अपखटे या इलेक्टरोनिक पदार्थ नहीं होते हैं बलकि एक बाहता आपूर्थी करने वाले पदार्थ हैं जिसका उप्योग श्रावन यंत्र में इंधन के रूप में हो सकता है इंधन सेल इंधन की रासाइनिक उर्जा को बिना उश्मा इंजन के प्रयोग से सीधे विद्ध उर्जा में उरुपांद्रित करने की एक योगती है Hydrogen जैसे पारंपरिक इंधन की नियंतृत सत्य आपूर्ति का आक्सीकरन एनोड पर तथा Oxygen जैसे दहन के पारंपरिक पोशक की आपूर्ति का अपचयन कैथोर्ट पर होता है Cell में जब तक Hydrogen तथा Oxygen की आपूर्ति वोती रहती है Cell चलता रहता है इंधन सेल किसी प्रकार की प्रदूशन समस्याएं उत्वन्य नहीं करता है। संचारण संचारण वायु मंडल में उपस्थेद नमी तथा अन्य गैसों की अभिक्रिया द्वारा धादूँ को उनके अनैच्चिक योगिकों में रुपांद्रित करने का मंद्य प्राक्रम है। उधारण के लिए चांदी का पदरंग होना, लोहे में जंग लगना, कौपर पर हरी रंग का लेप चड़ना तथा लेट का अपनी चमक खोना। संग्शारण की दर को प्रभावित करने वाले कारक हैं धातू की अभिक्रिया शीलिता, अशुद्धियों की उपस्थिती, वायू एवं नमी, धातू में तनाव तथा वैद्वत अपखट्टी की उपस्थिती। जंग लगने के वैद्वत रासाइनिक सिध्धांत। तथा अशुद्ध सतह कैथोड की तरह वैवाहर करता है। नमी जिसमें ऑक्सीजन या कारबन डायोकसाइड खुले होते हैं, वैदुत अपघटे विलियन की तरह कारे करता है। एनोट पर आइरन परमाणों का आक्सी करान होता है। कैथोड पर ह की घाद धन आयन द्वारा इलेक्ट्रोन ग्रहन कर लिया जाता है। हाइडोजन परमाणों घुलित आक्सीजन को अपचाइड कर देता है। इस प्रकार उत्पन फेरस आइन जल से होकर आइरन की सतह पर पहुंचता है। और जहां इसका वायोमंड लिये आक्सीजन द्वारा फैरिक अवस्था में आक्सी करन होता है। जो जंग का निर्माण करता है। संग्शारन की रोक था। संग्शारन से धातूँ की सुरक्षा की कई विधिया हैं। इन में से कुछ निम्न प्रकार की हैं। अवरोधक सुरक्षा। इस विधिय में एक अवरोधक फिल्म आईरन तथा वयू मंडल ऑक्सीजन तथा नवी के बीच रखी जाती है। उत्सर कुसुरक्षा। इस विधिय में आईरन सतह को किसी अधिक सक्रिय धातू की परस से आच्छादित कर देते हैं। टिन से आईरन का आच्छादिन। टिन बहुत कम विधुध धनात्मक होता है। तथा इसका वायू में संक्षा रण नहीं होता है। जब टिन की परत को आईरन की सतह पर आरूपित किया जाता है तो ये जंग के विरुध सुरक्षित होता है। विधुध सुरक्षा इस विधी में आईरन को कुछ अधिक विधुध सक्रिय धातू जैसे की मैकनेशियम, जिंक तथा अलिमिनियम से संपरकित किया जाता है। जंग विरुधी विलियनों का उप्योग ये शारिये फासफेट तथा शारिये क्रुमेट के विलियन है। विलियनों को FE2 प्लस में पूरा करता है। क्या आप जानते हैं। सामाने तापमान पर आईरन का नमी की अनुबस्तिती में सही तरह से संक्षारण नहीं होता है। वैतुद अपखटन स्थाई रूप से बाल हटाने की एक मात्रविधी है, जिसे खाते एवं आउशद प्रशासन ने मानिता प्रदान की है। सर्वु प्रथम बैटरी अले सेंद्रों वोल्टा ने 1798 इस्वी में बनाया। प्राकृतिक जल में संक्षारण की दर साधारण दातु की सतह पर जल की कती बढ़ने से बढ़ने की प्रवृत्ति होती है। सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में तोहराएं। वैदृत अबखटे या इसके जलिये विलियन में वैदृत धारा की प्रवासे होने वाले रासाइनिक अबखटन के प्राक्रम को वैदृत अबखटन कहते हैं। जब किसी वैदृत अबखट को किसी विलाइक में घोला जाता है या द्रव अवस्था में लिया जाता है तो ये दो आवेशित कड़ों में तूटता है जो आयन कहलाते हैं। किसी इलेक्टृट पर निक्षेपित, मुक्त या घुले पदार्थों की मात्रा वैदृत अबखट विलियन या गलित प्रवाहित विद्धारा की मात्रा के समानुपाते होती है। बैटरी श्रेणी क्रम में जुड़े दो या तो से अधिक गेलवेनी सेलों की वैवस्था को प्रदशित करता है। का मंद प्राक्रम है। लोहे के अशुद्ध सतह ऑक्सीजन तथा कारबन डायोकसाइड युक्त जल की उपस्तिती में लगू वैदूत रासाइनिक सेल की तरहा वैवहार करता है। इस प्रकार के सेल को संग्शारन सेल भी कहते हैं। करता है। करता है। करता है। करता है। नहरो के अशुक्त थाइड प्रता है। लोहे ही जल पार जागनिक सेल कारब सक्ते है। करता है।